ओम सिरी गने सायन अमदोस्तो एस्ट्रो समाधान यूट्यूब चैनल में आपका हाड़ दिक स्वागत है दोस्तो आज एकी इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 16 अगस्त सुक्रवार की रासी फल के बारे में कि यह दिन में थुन रासी वालों के लिए कैसा रहने वाला हैं किन किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजिनिस और वियापार कैसा रहेगा और स्वास्थ की महत्पा पूर्ण जानकारी हम आपको देंगे और इस वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और भैतर बना सकें दोस्तों आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगो से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बेल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी ने ने वीडियो पहुंच सके चलिए दोस्तों बात करते हैं कैसा रहेगा मिथों डासी वालों के लिए सुक्रवार का दिन सबसे पहले बात करते हैं कि आपके लिए आज पॉजिटिव रहने वाला है दोस्तो आज का दिन आपके लिए बहुती अच्छा रहेगा जरूरी काम बनने से आज आपको लाबदायक अवसरों की प्राप्ति होगी रुकावा धन आज आपको वापस मिल सकता है अच्छी खबर मिलने के भी आज आपके लिए अने को योग बन रहे हैं उच्छ पदादिकारी और बुजुर्ग वर्ग की किरिपा दरश्टी आपके उपर रहेगी सबी काम सरलता से संपन होते हुई आज आपको प्रतीत होंगे साथ साथ आज आप अपनी कार्रे कुसलता के दम पर कई महत्पपूर कार्रे बहतरिन तरीके से पूर्ण करेंगे जिससे आपको काफी राहत महसूस होगी किसी नजदी की रिष्टेदार का घर में आगमन और हास परियास में समय व्यतित होना घर के माहुल को काफी खुसनुमा बना कर रखेगा अपने परिवार में ववस्ता बनाए रखने के लिए जो नियम और काइदे बनाए हैं वो वाके में काबिले तारीफ हैं इससे घर में अनुसासित माहुल रहेगा और बच्चवी अपनी पढ़ाही की ओर एकागरचित रह पाएंगे आज रोजमरा की जिंदिगी से कुछ हटकर नया करने की सोचें इससे आपकी मानसिक और साररिक ठकान दूर होगी और एक नई उरजा का प्रभाव अपने अंदर आप महसूस करेंगे फाइनेंस से संबंदित महत्वपूर्ण निर्ने लेने के लिए आज के दिन आपके लिए बहुती उत्तम हैं दोस्तों आज का समय आपके लिए कुछ शकार अत्मक उपलब्यां लेकर आ सकता है अपने महत्वपूर्ण कारर को निवटाने में अपनी आज आप पूरी उरजा लगें आपके प्रियास अवस्से ही सफल होंगे धर्म कर्म के प्रती अस्ता रहेगी दिल की अपेक्षा दिमाग से आज आज आप निर्ने ले भावुकता में आकर आपके निर्ने गलत हो सकत हैं शेर मार्केट और रिस्क संबंदित कारों में आपके लिए लाबदाएक परिस्तितियां आज उत्पन हो सकती हैं जिससे आपका मन बहुती प्रसन रहेगा दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपके लिए क्या नेगटिव हो सकता हैं दोस्तों परिवारिक इस्तितियां आ आज संभावना पाई जाती हैं, किसी तरह के मन में भर्म उत्पन होने से एक दूसरे के साथ कहा सुनी हो सकती हैं, साथ साथ बच्चों की किसी नकार अत्मक गतिविदी के कारण आप में तनाव और क्रोध जैसी भावना उत्पन हो सकती हैं, परंतु उनकी गलतियों को दोस् करें इस से इस्तिती में जल्द ही सुधार आ जाएगा साथ साथ आप किसी पर विश्वास करने से पहले सभी पहलूओं पर अच्छे से विचार अवस्य कर लें आपकी भावुकता और उदारता का लोग आपका फायदा उठा सकते हैं दोस्तों के साथ अधिक मेल मिलाप भी स समय की बरवादी ही कराएगा दोस्तों ध्यान रहे कि किसी भी निर्णे को लेने में बहुत अधिक समय लगाना हात में आई हुई उपलब्दियों को दूर कर सकता है अपनी वानी और जिद्दी स्वभाव को नियंत रित रखें मामा पक्ष से किसी प्रकार की गलत फेहमी आज उत्पन हो सकती है आपके प्रती दोंदी आपके बारे में आज कुछ अपवा फैलाने की कोशिस कर सकते हैं जिसकी वज़े से पडोसियों दोस्तों के साथ संबंद खराब हो सकते हैं किसी भी परिस्तितियों को सामतिपूर्ण तरीके से समझाएं गुस्षा करना समस् प्रता से सोच विचार करना अती आवश्षक है कोई बाहरी वेक्ति जलन की भावना से आपके उपर बदनामी या आरोप की इस्तिति उत्पन कर सकता हैं शाफधान रहें दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपकी लव लाइफ कैसे रहने वाली हैं दोस्तों आज के दिन आप आपका जीवन साती आपको हर काम में आपकी मदद देगा और आपकी हर बात को सुनेगा जिससे आपके रिष्टे में शकारतमक बदलाग आएंगी आपके प्रेम जीवन में चली आ रही समस्चाएं खुद पे खुद अज समाब्त हो जाएंगी जह दोस्तों जीवन साती का सकारतमक सयोग आपको आत्म बल और आत्म विश्वास प्रदान करेगा आपसे संबंदों में और अधिक नजदी की आएंगी बच्चों की किरिकारी संबंदित कोई सूचना मिलने से प्रसनता पूर्ण घर में वाता वरण रहेगा प्रेम संबंदों में भी और अधिक गंभी प्रता आएगी वेवाई के संबंद ठीक रहेंगे परिवारिक माहुल खुसनमा रहेगा किसी पुराने मित्र से मिलने से भी सुख़द यादें ता जाहूंगी दोस्तों आज का दिन आपके प्रेम जीवन के लिए बहुती अच्छा दिन रहने वाला है इस दिन का आपको आवस से ही लाब उठाना चाहिए दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपका वैवसाय केरियर कैसा रहने वाला है दोस्तों कारेच छित्र में आपकी निगरानी अती आवशक है क्योंकि थोड़ी सी भी लापरवाई से महत पकून ओर्डर आपके हाथ से निकल सकते हैं नोक्री पेसा वैक्तियों को भी धहरे बनाकर रखना आवशक है क्योंकि उनके ओपर काम का अधिक बोज रहेगा कारेच छित्र में कुछ नीतियों में परिवर्तन लाने की आपको आवशकता है शहयोगियों और कर्मचारियों की गतिविद्यों को नजर अंदाज ना करें आपकी पीट पीछे आपको कोई नुक्सान पहुंचाने की कोशिस कर सकता है साजेदारी के वैवसाय में पार दरसिता रखना आपके लिए अति आवशक है किसी भी प्रकार के एनेतिक कारेच को करने से बचें क्योंकि इसका दुस प्रिभाब आपके मान सम्मान पर पढ़ सकता है साथ साथ किसी अजनवी के साथ कोई भी डील फाइनल आप ना करें तो आपके लिए बहतर रहेगा दोस्तो साथ साथ कारेच छेतर में चली आ रही किसी भी प्रकार के दिक्कत को भी सामती पूर तरीके से सुल्जानी की आपको आवशकता है क्योंकि गुसे और आवेस में परिस्तियां और बिगड सकती हैं अधिकारियों से भी बात चीत करते समय मानसिक इस्तिती सामान्य बना कर रखें दोस्तो साथी साथ आज का दिन मार्केटिंग सम्मंदित कार रहें और बाहरी गति विदियों में व्यतित होगा नोकरी पेसा व्यक्तियों को भी अपना टा आपको एशिड़िटी और गैस की समस्या उत्पन हो सकती है ऐसे में अपने खानपान में आपको शैयम बना कर रखने की आवशक्ता है दोस्तो साथी साथ अपने स्वास्त को और भी अच्छा रखने के लिए आप रोजाना योग करें वयाम करें स्वस्त रहें दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपके लिए विशेश उपाई क्या है दोस्तो आज आप इशनान आदिशे निर्वत्र होने के बाद बहुती प्रेम पूरवक साबू दाने की खीर बनाएं या दोस्तो इस खीर में आप शक्कर के इस्थान पर मिस्री डालें जब ये खीर त आप इस खीर को मा लक्षमी का इसमरान करते हुए गरीबों में बाटें या दोस्तो ऐसा करने से मा लक्षमी बहुत जल्द प्रसन होकर आपके समस्त कष्टों को दूर करेंगी जो विए आपके जीवन में परिशने चल लहीं हैं धन से संबंदे जो भी परिशने चल लहीं हैं समस्त परिशने उकांत करेंगी और आपके घर में सदेव धन शुक संपत्ती का वास होगा मा लक्षमी आपके घर में वास करेंगी या दोस्तो आप इस उपाय को वश्य करें आपको वश्य ही लाब प्राप्त होगा दोस्तो मा लक्षमी का शिरवाद आपको प्राप्त सच्चे दिल से कमेंट स्बोक्स में जैमा लक्षमी अवश्य रिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद